देखिया मैं एक ची बता जाता हूँ कास सेंसस देश में नितीश कुमार जी ने बिहार में करवाया ये पब्लिक डोमेन में अब राहूल गांधी जी को तो इतिहास भी थोरा समझना चाहिए जिस परिवार जिस पार्टी से आते हैं लोगों को याद है उनके एक नेता किस तरह 1990 में जब मंडल कमिशन का रिपोर्ट आया तो लोग सभा में किस तरह का बयान दिये थे और मैं तो इंडिया के बैठक में गया हूँ मुख्यमंत्री जी के साथ इंडिया के बैठक में मुख्यमंत्री जी लगातार बोलते रहे कि भै जब देश में भी जाती है जनगन्ना होना चीए मुझे याद है मुंबई मुन्होंने कहा कि एजंडा में डालिये और कॉंग्रेस की ये नेता जो बोल रहा है ये सब लोग चुप रहते थे तो उनको क्या समझ में आएगा कास्ट एंसस क्या कास्ट होता है क्या सेंसस होता है उसका फिर आगे क्या काम करना है इतना स्टेट में तो सरकार रही उनकी कहा करवाएं आज तक तो यहां आक करके चुटकुला करके उनको अपने एक बार तौमेठी गया तो जो वाइनाड सीट है इस तरह जो जोग करते रहेंगे तो जनता वाइनाड में भी जोग कर देगी उनके साथ उस पर ध्यान देना चाहिए नितीज कुमार पिछोरों की राजनीत में खास करके नितीज कुमार का जो कंट्रिबिशन है जो काम है अगल जो कास सेंसस में उनका किया हुआ काम है और उसके बाद जो उस पर जो भी कुछ भी इंप्लिमेंट किया है तो बिहार के जनता के बीच में है ना दो बार वो वगिदान सभास से इसको पास करा है अगल सब पार्टी का सपोर्ट ले करके तब हिस काम को करवाय है अब उतो जनता तै करेगी किसको हटाएंगे नहीं हटाएंगे 24 में कॉंग्रेस के गेट पे ताला लग जाएगा ये भी किसी हाउस में नहीं जा पाएंगे ऐसी स्थीत रही तो लोग भी इन पर हस्ता है पता है उनको इस बात उनके इन सब बातों पर लोग हस्ता ही है जब इस सब बात करते हैं कि नितिश कुमार जी को हम लोग बोले करने के लिए कुछ समझ में आता है कब से नितिश कुमार जी बोल रहा है और कब से इस चीज़ को कर रहा है अभी तो है सरकार क्योंनी करवात है अपने जहां जहां उनकी सरकार है आप पहले सरकार थी तक क्यों नहीं करवा देखिए ये ऐलाइणस बनवाने का काम ही नितिस कुमार की है हम लोग जहां गए संजूक समय मुख्यमंत्री जी के साथ है जितने रिजिनल मुख्यमंत्री थे सब तो नितिस जी को यही कहते थे कि Congress को छोड करके हम लोग Alliance बनाते हैं Congress के साथ नहीं जाएंगे नितीस जी बोलते थे नहीं Congress को भी साथ रखी यह जो Alliance की बात हो रही है वो तो बनवाने का ही काम किया अजब छे महिना में इस Alliance में कुछ नहीं हुआ वो हर एक बार बोलते थे मैं सब कुछ फाइनल कर लीजे जब कुछ नहीं हुआ और उसके बाद जिस तरीके से ये लोग काम कर रहे थे कुछ लोग बैठ करके सिर्फ कॉंस्परेसी कर रहे थे इस इंडिया लाइंस में कौन तयकिया की पत्रकारों को बैक आट करेंगे मुख्मंतरी ते अगजर दिन बोले गलट बात है यह कौणरस ने तयकिया था ना कहा है पत्रकारों को बैकरेट कीज़ेगा भाई तो वो अपना माइंड बोलते थे जो सही गलत जो है मुख्वंत्री जी लास तक उन्होंने कोसिस किया अगर उनका ये रहता तो देश भर में घुमते रहते ही मुख्वंत्री जी अग घुम करके सब कोई कठा करते ये जो अब इससे नहीं है कोई इसमें सीरियस नहीं है को कॉंग्रेस खुद ही दो हजार चोविस का चुनाओ के लिए हार मान चुकी है वो दो हजार उन्टिस का तैयारी कर रहा है ऐसे को लोग भी बोलते थे वो तो ऑल्लेडी गिब अप कर चुक है और मैंजे से बताया कि पुर कुछ बात ऐसी है जो हम लोग देख रहे थे जो लोग पीठ पीछे जोन चीजों करते थे लिटीज कुमार जी को कहीं न कहीं एक अपमान जीब भी जहलना परा उस एलाइंस में जिस तरह उन्हों का व्यभार रहता था सारे चीजों तो इस सब बैग्राउंड में फिर डि